कहानी शुरू करने से पहले मैं जानना चाहता हूं कि कितने लोगों को सामान्य ज्ञान का ज्ञान है। मैं कुछ सवाल पूछता हूं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जवाब दें। पहला सवाल, हीरे की खुदाई सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? दूसरा सवाल, चंद्रमा पर पानी की खोज करने वाला पहला देश कौन था? तीसरा प्रश्न, शतरंज के खेल की खोज किस देश में हुई थी? जिन्होंने दुनिया को शतरंज के खेल के बारे में बताया था। चौथा प्रश्न, दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट मैदान दुनिया के किस देश में मौजूद है? पांचवा प्रश्न, मोतियाबिंद और प्लास्टिक सर्जरी की खोज भी किस देश में हुई थी? मैं आपको कहानी के अंत में सभी प्रश्नों का उत्तर दूंगा। सभी सवालों के जवाब पूरी कहानी के बाद सुनें।
अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता पर अकेला बंदा पहाड़ तोड़ सकता है। एक बंदा अमेरिका से रूस गया पुरानी मिसाइल्स के खोखे खरीदने ताकि उनसे कुछ ऐसा बना सके जो आज तक कोई नहीं बना पाया था। रॉकेट जमीन से उड़ने वाला नहीं, उड़कर फिर से जमीन पर आने वाला रॉकेट। ऐसा रॉकेट जो किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि पॉसिबल होगा। अगर किसी ने सोचा होगा तो उसके पास में आइडिया नहीं होगा कि कैसे रॉकेट को ज़मीन पर वापस उतारना है, और अगर किसी के पास में आइडिया भी होगा तो उसने किया नहीं होगा। लेकिन ये बंदा जो रॉकेट की एबीसीडी भी नहीं जानता था, जिसने किसी भी कॉलेज में कोई रॉकेट इंजीनियरिंग की डिग्री नहीं ली थी, वो बंदा ऐसा रॉकेट बनाने चला था जो उस टाइम के रॉकेट बनाने वाली बड़ी-बड़ी कंपनी को भी नहीं पता होगा। जमीन पर वापस उतरने वाला रॉकेट। रॉकेट लॉन्च तो कई साल से होते आए थे, कोई रॉकेट को लैंड करके दिखाए तो उसे बोलेंगे रियल दुनिया का रियल आयरन मैन।
इस बंदे से रूस वालों ने ज़रूरत से ज़्यादा पैसे मांगे, यहाँ तक कि कहा जाता है कि रूस में जो इस बंदे की मीटिंग हुई थी वहाँ की कमेटी के साथ में उस मीटिंग में उस बंदे का बहुत मजाक उड़ाया गया था। यहाँ तक कि ये भी कहा जाता है कि उसके मुंह पर थूका भी गया था और इनको कहा गया कि तेरी पास पैसे तो हैं नहीं और आ गया मिसाइल खरीदने। ये बंदा बिना डील पूरी किए वापस अपने कंट्री आ गया और उसी दिन से किताब उठा ली इस सवाल के जवाब में कि मैं क्यों नहीं बना सकता रॉकेट। मैं ऐसा रॉकेट बनाऊंगा जो कि बहुत कम खर्चे में अंतरिक्ष में जा सके और इसके बाद ऐसा रॉकेट बनाऊंगा जो लॉन्च के साथ-साथ ज़मीन पर वापस भी लैंड कर सके। बंदे ने एक के बाद एक किताबें पढ़ डाली और शुरू कर दिया अपना पहला प्रोजेक्ट। सन 2006 पहले लॉन्च के 37 सेकंड के अंदर ही लॉन्च के बाद रॉकेट वापस ज़मीन पर आकर गिर गया और ये गिरना ऐसा था कि उस रॉकेट के टुकड़े-टुकड़े हो गए। प्रोजेक्ट फेल हो गया। बंदा चार साल से इस पर काम कर रहा था। 2002 से उसने काम शुरू किया था। 2006 में उसका पहला प्रोजेक्ट फेल हो गया, पैसों का बहुत नुकसान हो गया। बंदे ने फिर सवाल ढूंढने की कोशिश की, यार कहाँ कमी रह गई, रॉकेट लॉन्च क्यों नहीं हो पाया। एक साल बाद फिर से रॉकेट लॉन्च किया, फिर से वही हुआ, मिशन फेल, रॉकेट क्रैश, पैसों का भारी नुकसान। फिर एक साल बाद तीसरी कोशिश की और फिर वही हुआ, मिशन फेल, रॉकेट क्रैश, पैसों का भारी नुकसान। एक के बाद एक करके इसके तीन प्रोजेक्ट फेल हो गए। अब इस बंदे के पास में ना बड़ी मुश्किल से सिर्फ एक रॉकेट के जितने पैसे बचे थे या उतने भी नहीं बचे थे कह लो। इतने अच्छे अच्छे इंजीनियर थे ना इस बंदे के पास में, वो सब इन्हें छोड़कर वापस चले गए। लेकिन इस बंदे में इतना जुनून था, इतना होमवर्क इसने कर लिया था, इस इसने सोचा कि एक बार और ट्राई करते हैं, लेकिन इसके पास में इतने पैसे नहीं थे कि ये अच्छे इंजीनियर को हायर कर सके और ये घटिया इंजीनियर को रखना नहीं चाह रहा था।
तो इसने डिसाइड किया कि जब मैंने इतनी पढ़ाई कर रखी है तो क्यों ना इस बात प्रोजेक्ट का चीफ इंजीनियर मैं ही बन जाऊं। वो बंदा खुद चीफ इंजीनियर था जिसने रॉकेट साइंस की कोई इंजीनियरिंग डिग्री नहीं ले रखी थी। बड़ी अजीब सी बात थी और बड़ी रिस्की काम था ये, और पैसों का पहले ही भारी नुकसान हो चुका था। लेकिन इस बंदे की हिम्मत का नुकसान कोई नहीं कर पाया। पूरी जान चौथी कोशिश ने लगा दी और उसके बाद में कुछ ऐसा हुआ ना जो आज तक कोई नहीं कर पाया। पूरी दुनिया ने एक नज़ारा देखा। दुनिया का सबसे कम बजट में उड़ने वाला रॉकेट सफलतापूर्वक लॉन्च हो गया था। साइंस की दुनिया में ऐसा करना पहली बार नहीं हुई थी, लेकिन इतने कम बजट के अंदर किसी रॉकेट को लॉन्च करना पहली बार हुआ था। ऐसा करके दिखाया उस बंदे ने जिसको कोई रॉकेट बनाना नहीं सिखाया। इस बंदे की कंपनी को दुनिया स्पेसएक्स के नाम से जानती है और इसके रॉकेट में इतनी जान है ना कि नासा ने भी अपनी कई सैटेलाइट स्पेसएक्स के जरिए अंतरिक्ष में भेजती है। जब इस बंदे के तीन फेल लॉन्च के बाद में चौथा लॉन्च सफल हुआ ना, तो सफल होते ही नासा वालों ने कहा कि मुझे ये तुम्हारा रॉकेट चाहिए और सक्सेसफुल लॉन्च के बाद में डील पक्की भी हो गई, क्योंकि इसके पहले सैटेलाइट को लॉन्च करने में नासा का बहुत खर्चा होता था। लेकिन ये बंदा यहीं पर नहीं रुकने वाला था। बोला कि अब ऐसा रॉकेट बनाऊंगा जिसको बार-बार यूज किया जा सके। आम तौर पर क्या होगा है कि जब किसी सैटेलाइट को स्पेस में लॉन्च करना होता है तो वह सैटेलाइट अंतरिक्ष में ले करके जाता है, साथ-साथ में उसको कैरी करने वाला रॉकेट भी उसके साथ में चला जाता है। फिर आप उसको दोबारा यूज नहीं कर सकते क्योंकि वो खत्म हो जाता है, यूज करने लायक वो बचता ही नहीं है। यानी कि ये बंदा ऐसा रॉकेट बनाना चाहता था जो अंतरिक्ष में जाकर के अपना काम करके सुरक्षित जमीन पर वापस आकर के लैंड हो जाए, ताकि उस रॉकेट में सिर्फ फ्यूल भरना पड़े और फिर वो वापस स्पेस में जाने के लिए तैयार हो जाए। जब इस बंदे ने 2011 में अनाउंस किया कि मैं लैंड करने वाला रॉकेट बनाना चाहता हूं, तो काफ़ी लोगों ने इसकी मजाक बनाई।
बड़े-बड़े लोगों ने कहा कि ये फालतू का काम है, क्योंकि हवाई जहाज तो लैंड कर सकता है, लेकिन रॉकेट को लैंड करवाना नामुमकिन है। लेकिन इस बंदे के दिमाग में नामुमकिन नाम की कोई चीज़ नहीं थी। इसके दिमाग में केवल जींद थी कि मैं लैंड करने वाला रॉकेट ज़रूर बनाऊंगा, सबको गलत साबित करके बताऊंगा। बंदे ने अगले चार साल तक दिन रात एक कर दी, बहुत सारे फेल रॉकेट वेस्ट कर दिए। आखिरकार 2015 में पूरी दुनिया ने फिर से एक बार इस तरह का नज़ारा देखा जो वो आज तक सिर्फ हॉलीवुड की फिल्मों में देखते आई है। इस बंदे ने लैंड करने वाला रॉकेट बना दिया, असंभव को संभव कर दिया और ये बंदा फिर नहीं रुका। उस अंतरिक्ष में जाने वाले सैटेलाइट कैरियर रॉकेट को इसने पानी पर तैरते प्लेटफॉर्म पर बड़ी ही एक्यूरेसी के साथ में लैंड करके दिखाया। रॉकेट अंतरिक्ष में जाता है और सैटेलाइट को अर्थ के ऑर्बिट में छोड़कर 10 से 12 मिनट में वापस आकर अपनी जगह पर खड़ा हो जाता है। इस बंदे को अगर दुनिया का आयरन मैन नहीं बोलेंगे तो फिर किसको बोलेंगे और क्या बोलेंगे। ये वही बंदा था कि जो बचपन में इतनी किताबें पढ़ डाली थी कि एक समय ऐसा आया कि इसके आसपास में किताबें कम पढ़ने लगी, लेकिन बंदे को पढ़ना था तो किताबों का स्टॉक खत्म होने के बाद में पूरा एनसाइक्लोपीडिया भी पढ़ डाला। ये बंदा आज दुनिया का सबसे अमीर इंसान बन चुका है। हाँ, बंदा जिसका यह कहकर मजाक उड़ाया गया था कि तुम्हारे पास पैसे तो हैं नहीं और आ गए मिसाइल खरीदने, आज इस बंदे की औकात इतनी बढ़ चुकी है ना कि वो वैसे कमेंट करने वालों को लाखों बंदों को खरीद सकता है। और ये सच है कि पैसा इंसान को खरीद लेता है और ये बंदा अमीर क्यों ना बने, क्योंकि ये डिजर्व करता है। एलोन मस्क नाम तो सुना होगा। इस नाम में जान है क्योंकि इस नाम के पीछे जो बंद है ना उसके नॉलेज में जान है। कहानी यही पर खत्म नहीं होती। एलोन मस्क ऐसा बहुत सारे काम करना चाहते हैं जो आज शायद इम्पॉसिबल लगता है, पर ये नहीं भूलना चाहिए कि वो लैंडिंग वाला रॉकेट भी किसी टाइम पर इम्पॉसिबल लगता था। इन्हें बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हैं जिनके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता।
इनमें से एक फेमस प्रोजेक्ट है हाइपर लूप। इसमें ज़मीन पर हवाई जहाज़ से भी ज़्यादा स्पीड पर ट्रेवल करने का प्रोविजन होगा, ऐसी टेक्नोलॉजी होगी। अब अपने देश की बात करते हैं, जहां पर दुनिया के सबसे ज़्यादा जवान लड़के और लड़कियां हैं, इतने ज़्यादा कि कई देशों की इतनी पॉपुलेशन नहीं है। हमारे देश में भी टैलेंट की कोई कमी नहीं है, ज़रूरत है तो सोच को विजन देने की, विजन के लिए आइडिया जनरेट करने की और आइडिया को एक्शन में बदलने की। एलोन मस्क का प्लान फ्यूचर में हम धरती के अलावा भी कोई ऐसी जगह ढूंढना चाहते हैं, ऐसी जगह पर बस्ती बनाना चाहते हैं जहां पर इंसान सुरक्षित रह सके, क्योंकि हो सकता है भविष्य में कोई एस्ट्रॉयड धरती से टकरा जाए और धरती से मानवता ठीक उसी तरह से खत्म हो जाए जिस तरह से कई साल पहले डायनासोर धरती से चले गए थे। इसलिए इनके फ्यूचर के प्रोजेक्ट में एक प्रोजेक्ट ऐसा भी है कि मंगल ग्रह पर इंसानों की बस्ती बनाई जाए। इनका विजन बड़ा तगड़ा है और ऐसा विजन हमारे यूथ में होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये बंदा कर सकता है ना तो आप समझ सकते ही कि इंसान का दिमाग कितना पावरफुल है, इंसान की हिम्मत कितनी पावरफुल है, इंसान की कैपेबिलिटी कितनी पावरफुल है और इंसान के लिए क्या इम्पॉसिबल है। एलोन मस्क का मानना है कि फेल होने से नहीं डरना चाहिए, क्योंकि फेल होना भी एक ऑप्शन होता है, लेकिन काम ना करना कोई ऑप्शन नहीं होता। ये खुद मानते हैं कि एक हफ्ते में लगभग 120 घंटे काम करते हैं। अगर सात से डिवाइड करोगे ना तो लगभग सत्रह घंटे आएंगे एक दिन में निकलकर। कितने बंदे तो इतना सोते होंगे। इनका कहना है कि मैं वो काम नहीं करता जो ज़रूरी है, मैं वो काम करना हूँ कि जो मुझे लगता ही कि करना चाहिए। ये कहते कि अच्छे स्कूल और अच्छे कॉलेज में जाने से बंदा एजुकेटेड नहीं हो जाता, क्योंकि मैं कभी भी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ा, फिर भी वहां पढ़ चुके कई टैलेंटेड स्टूडेंट्स और इंजीनियर मेरे अंदर में काम कर।
अंदर में काम करते हैं ये। इनका कहना है कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनने का हर इंसान के पास एक मौका होता है। इनका ये भी कहना है कि अगर आप फेल नहीं हो रहे हो तो इसका मतलब आप लाइफ में कुछ कर ही नहीं रहे हो। हर लड़का और लड़की को आज ये बात समझनी पड़ेगी कि उनको आज से डेट में क्या करनी चाहिए, क्या उनको वो करना चाहिए जो लगता है कि ज़रूरी है, या उनको वो करना चाहिए जो लगता है कि उनको करना चाहिए। इंसान तब ज़्यादा बेहतर कर पाता है जब उसको पता होता है कि उसको क्या करना चाहिए। एलोन मस्क को किसी ने रॉकेट साइंस नहीं पढ़ाई थी, ये उनको लगा कि उनको रॉकेट साइंस पढ़नी चाहिए तो उन्होंने खुद पढ़ी क्योंकि इनको पता था कि इनको क्या करना चाहिए। आज के डेट में हर बंदे के लिए कुछ करना मुश्किल नहीं है, मुश्किल है तो उसके पास में कोई गोल ही नहीं है, उसको पता ही नहीं है कि उसको करना क्या है। लक्ष्य निर्धारित ना करना सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, फेल होना कोई प्रॉब्लम नहीं है। एलोन मस्क का मानना है कि नॉइज से ध्यान हटाकर सिग्नल की तरफ ध्यान देना चाहिए। उनका मानना है कि प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम नहीं होती, प्रॉब्लम का सलूशन ढूंढना एक प्रॉब्लम है। शब्दों में थोड़ा सा फेर बदल करने से पूरा वाक्य का अर्थ बदल जाता है और माइंड में थोड़ा सा विशन आपकी पूरी जिंदगी बदल कर रख सकती है। अगर आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है ना तो प्रॉब्लम क्रिएट करो खुद के लिए, और वो कैसे करोगे एक बड़ा लक्ष्य निर्धारित करके। हमारे देश के युवाओं को आज इस क्रांतिकारी मनुष्य से सीखने की जरूरत है। हालांकि ये भी सच है, हमारा देश ऐसे क्रांतिकारी युवाओं से भरा पड़ा है, बस उनको अपने आप की पहचानने की जरूरत है। वो बंदे भी एलोन मस्क की तरह कुछ ऐसा कर सकते हैं जो कोई सोच भी नहीं सकता। दम है तो कुछ बड़ा करके दिखाओ। देश में अपना नहीं बल्कि दुनिया में देश का नाम कर जाओ।
कहानी के प्रारंभ में कुछ प्रश्न पूछे गए थे। भारत देश सभी सवालों का जवाब है। मुझे गर्व है कि मैं एक भारतीय हूँ, मैं अपने देश से प्यार करता हूँ। अगर आपको कहानी और सामान्य ज्ञान पसंद है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।